Bigg Boss OTT एक की विनर divya agarwal लंबे समय से अपनी शादी को लेकर चर्चा में बनी हुई हैं। खबर है कि एक्ट्रेस इस साल अपने बॉयफ्रेंड अपूर्व पाटगांवकर संग शादी के बंधन में बंधने वाली हैं। दिव्या ने खुद इस बात का ऐलान भी किया है। एक तरफ जहां दिव्या अपनी शादी की तैयारियां कर रही हैं, वहीं दूसरी तरफ देश में मालदीव बॉयकॉट की मांग की जा रही है। इस बीच एक्ट्रेस ने भी इसे सपोर्ट किया है। दिव्या ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर एक फोटो पोस्ट की है। इसके साथ उन्होंने कैप्शन में बताया है कि वो भारत में ही अपनी बैचलर पार्टी से लेकर शादी और हनीमून भी मनाएंगी। इस पोस्ट के साथ दिव्या ने लिखा, मालदीव में जो कुछ हो रहा है उससे पहले मैं अपने ही देश भारत में शादी करने के लिए बहुत एक्साइटेड थी। मेरी बैचलर पार्टी से लेकर हनीमून तक मैं सब कुछ भारत में करना चाहती हूँ। हमारे पास वो सब कुछ है जो बाकी दुनिया के पास है। समुद्र तट, पहाड़, जंगल, रेगिस्तान। हमारे खूबसूरत देश में मानसून से लेकर बर्फबारी तक पूरे साल सबसे अच्छा मौसम रहता है। भारत हर किसी का प्यार और सम्मान के साथ स्वागत करता है। हमें अतिथि देवो भवः की शिक्षा दी गई है और हम ऐसा करते रहेंगे। एक तरफ दिव्या ने मालदीव के खिलाफ ये पोस्ट किया है, लेकिन इसके बावजूद वो ट्रोल हो गई। एक यूजर ने कमेंट कर लिखा, इन्हें अपनी बात प्रूव करने के लिए मालदीव की फोटो पोस्ट करने की जरूरत पड़ी, क्या बात है। एक और यूजर ने कमेंट किया, वाह दीदी वाह, इतनी लंबी बात करके फोटो वहीं की लगा दी। एक अन्य यूजर ने कमेंट कर लिखा, ऐसा है तो विदेश जाना भी बंद कर दो। इस तरह कई यूजर्स दिव्या को मालदीव की फोटो शेयर करने पर ट्रोल कर रहे हैं। बता दें कि divya agarwal ने बॉयफ्रेंड अपूर्व पाटगांवकर से साल 2022 में सगाई की थी। दोनों एक दूसरे को सात आठ सालों से जानते हैं। varun sood से ब्रेकअप के बाद दिव्या और अपूर्व रिलेशनशिप में आए थे। वहीं अब दिव्या और अपूर्व जल्दी ही शादी के बंधन में बंधने जा रहे हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही दिलचस्प जानकारी पाने के लिए हमारा चैनल फॉलो करें।